तो vector algebra में सबसे पहले हम लोग देखेंगे फिजिकल क्वांटिटी। फिजिकल क्वांटिटी को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, स्केलर और Vector. ओनली मैग्नीट्यूड, यहाँ पे मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन। एग्जाम्पल में यहाँ पे स्केलर क्वांटिटीज के लिए लेंथ, डिस्टेंस, वर्क, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट और फोर्स, टॉर्क, ये सारे Vector क्वांटिटी हैं। ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंटेशन देखें अगर तो दो बातों को ध्यान रखना है, एक इसके मैग्नीट्यूड, इसका एक डायरेक्शन। तो मैग्नीट्यूड के लिए लाइन सेगमेंट और डायरेक्शन के लिए एरो। तो एक लाइन, डायरेक्टेड लाइन सेगमेंट से हम लोग इसको रिप्रेजेंट करते हैं। अब देखा जाए मैथमेटिकली तो आर Vector कोई है, कोई भी सिंपल सा कोई कैरेक्टर लिया, जैसे ए के ऊपर एरो लगा दिया ए Vector, और बी लिया तो बी पे भी एरो लगा दिया तो बी Vector. तो these are the vectors. इसको x I plus y j plus z k से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ऐसे इसको भी आई जे के फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे। यहाँ पे देखेंगे आई जे के क्या है और एक्स वाई जेड क्या है। मैं इसके दो कंपोनेंट हैं, एक इसका मैग्नीट्यूड, तो जब भी मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करना हो मॉड ऑफ are वो रूट के अंदर होगा x square plus y square plus z square. यहाँ पे डायरेक्शन कैलकुलेट करनी होगी तो आर कैप बराबर Vector को उसके मॉडुलस से डिवाइड कर दीजिए, तो यहाँ पर हो जाए x I plus y j plus z k upon root के अंदर x square plus y square plus z square. तो यहाँ पे हमने मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों को निकालना सीखा, ठीक। तो एक यहाँ पे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए। उसने बोला फाइंड अ Vector, एक ऐसा Vector पता करना है जिसकी length is as equal as the vector a vector have और डायरेक्शन टुवर्ड्स लेंथ जो है ए Vector के बराबर है और डायरेक्शन टुवर्ड्स बी Vector बराबर 2i plus j minus 2k। ठीक, तो सपोज हमें आर Vector बनाना है, क्या बना निकालना है, आर Vector. हर Vector के दो कंपोनेंट होते हैं, एक उसका मैग्नीट्यूड, हमने बोला है कि मैग्नीट्यूड का मतलब है लेंथ, और एक उसकी डायरेक्शन। ठीक है, तो उसने बोला कि Vector का, इस Vector का लेंथ किसके बराबर है, मतलब लेंथ ऑफ are Vector बराबर लेंथ ऑफ ए Vector. ठीक है, तो length of r vector length of a के Vector बराबर ए Vector कितना दिया गया, i plus j plus k, और लेंथ ऑफ ए Vector क्या होगी, length of a vector is mod of a, और मॉड ऑफ ए रूट के अंदर 1 स्क्वायर 1 स्क्वायर और 1 स्क्वायर, that is root 3। तो लेंथ ऑफ are Vector कितनी हो गई, रूट ऑफ 3। ठीक है, डायरेक्शन ऑफ vector are बताइए किसके बराबर है, उसने कहा डायरेक्शन टुवर्ड्स vector बी है, तो बी की दिशा में vector आर बी की दिशा में लग रहा है और उसका लेंथ कितना है, हाँ दिशा किसकी किसकी ओर है, बी की ओर, और लेंथ कितनी है जो ए की है लेंथ, तो बी की दिशा में, तो direction of r vector, direction of किसका, बी Vector, बी Vector की डायरेक्शन और आर Vector की डायरेक्शन समान होगी कि नहीं। अब बी Vector की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, मतलब बी कैप, तो बी कैप कैसे निकालेंगे, उस Vector को 2i plus j minus 2k को उसके मॉडुलस से डिवाइड कर दीजिए, तो उसका मॉडुलस क्या होगा, 4 प्लस 1 5, 5 प्लस 4 9 का रूट 3। तो डायरेक्शन ऑफ बी Vector की डायरेक्शन ही आर Vector की डायरेक्शन है, तो यहां से हमें क्या मिला, डायरेक्शन, और यहां से क्या मिला, लेंथ। तो Vector जो होगा वो आर Vector क्या होगा, length into direction, length into direction. Length कितनी है, √3, डायरेक्शन क्या है, 2i plus j minus 2k upon 3, तो आ जाएगा 2i plus j minus 2k upon √3। Vector r हमारा मिल गया। ठीक है, तो एक छोटा सा क्वेश्चन हमने लिया है, Vector ए और Vector बी दिया गया है, vector A is equal to vector B, तो then आपको, then का मतलब है कि ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन सही होगा।
तो इक्वलिटी ऑफ वेक्टर्स लगाएंगे, दो Vector इक्वल हैं। अब दो वेक्टर्स इक्वल हैं तो हमने बोला था कि दो बातें होती हैं, दो Vector इक्वल तभी होंगे जब उनका लेंथ और उनका मैग्नीट्यूड दोनों बराबर हो। बट अगर वो एक्स आई जे के के फॉर्म में दिए गए, मतलब एक्स एस ऐसे एक्सप्रेस कर दिए गए, तो अब उनकी लेंथ और उनका मैग्नीट्यूड निकालने की जरूरत नहीं है। ए Vector बी बराबर बी Vector है, ये इम्प्लाइज तभी करेगा कि एक्स आई बराबर x I plus 2j minus 3 के बराबर होंगे 3i minus yj और प्लस जेड के। अब दो वेक्टर्स आई जे के फॉर्म में हैं, वो बराबर तभी होंगे जब आई का कंपोनेंट आई से बराबर होगा तो एक्स बराबर 3 होगा, जे का कंपोनेंट जे के बराबर तो 2 बराबर माइनस वाई, और के का कंपोनेंट के के बराबर तो -3 बराबर जेड। तो यहाँ से आया x बराबर 3, y बराबर -2 और z बराबर -3। ऑप्शन से मिलान करेंगे तो ऑप्शन नंबर कौन सा, सी। ठीक है, तो इक्वलिटी ऑफ वेक्टर्स का एक क्वेश्चन था आसान सा, इस तरीके से आप क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो किस तरीके से Vector बनाना है पिछले वाले क्वेश्चन से देखा, और किस तरीके से इक्वल करना है ये भी देखा। ठीक है, तो एक क्वेश्चन बहुत ही आसान हमने लिया है, बट हम यहाँ देखेंगे गलती क्या करते हैं कि क्वेश्चन लगाते हैं तो गलत क्या कर देते हैं। यहाँ पे बोला गया कि vector in the direction of the vector this और मैग्नीट्यूड is this, तो रिक्वायर्ड Vector जो है वो निकालना है। तो जो रिक्वायर्ड Vector आप निकालेंगे तो आप लेंथ इनटू डायरेक्शन, लेंथ और डायरेक्शन दोनों की जरूरत पड़ती है, तो दोनों को आप मल्टीप्लाई कर देंगे, दोनों कंपोनेंट से मिलके। Vector के दो कंपोनेंट होते हैं, लेंथ और डायरेक्शन, तो इन दोनों कंपोनेंट से मिलके बना हुआ है। तो आप क्या करते हैं कि इसकी लेंथ जो है उसका मैग्नीट्यूड 7 है, तो आपने 7 ले लिया। अब उसने बोला कि in the direction of the vector this, तो आप i minus 2j से मल्टीप्लाई कर देते हैं। इसी को आप आर Vector बोलते हैं, इसी को क्या बोलते हैं। अब देखिए जैसे ही आपने कर दिया, मैंने बोला कि आप कर देते हैं, तो अब इसका मॉडुलस निकालेंगे तो इसका मतलब लेंथ, तो ये बेसिकली 7i minus 14j आपने बनाया, तो रूट के अंदर 7 स्क्वायर और माइनस 14 का स्क्वायर बनाया कि नहीं। तो देखिए 7 स्क्वायर और 7 इंटू 2 तो 7 स्क्वायर इंटू 2 स्क्वायर, 7 स्क्वायर आया तो 7 और रूट के अंदर 1 प्लस 2 स्क्वायर, तो 7 √5।
तो जबकि लेंथ कितनी होनी चाहिए थी, 11 लेंथ कितनी होनी चाहिए थी, और बना कितनी थी, तो 7√5 बना दी। क्या बना दी? ये 7√5 क्यों बनी? I minus 2j की लेंथ निकालें, क्या निकालें? लेंथ। तो I minus 2j की लेंथ निकालेंगे तो रूट के अंदर 1 स्क्वायर और -2 का स्क्वायर, तो √5 आ जाएगा। इसका मतलब डायरेक्शन जब भी होगी, जब भी वो Vector अगर डायरेक्शन Vector है, कोई Vector अगर डायरेक्शन Vector है तो उसका जब मॉडुलस निकालेंगे, मॉडुलस हमेशा कितना होना चाहिए? 1। कितना होना चाहिए? 1। आप इसका मॉडुलस निकालेंगे तो √5 आ जाएगा। कितना आया? तो इसका मतलब ये यूनिट Vector है नहीं। तो डायरेक्शन निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा? I minus 2j upon √5। बात समझे कि नहीं? उसने बोला कि इस दिशा में, जिस दिशा में ये लग रहा है उसी दिशा में ये है। इसका ये मतलब नहीं कि इसकी दिशा यही है। उसने कहा कि इस Vector की दिशा वही है जो इस Vector की दिशा है। तो इस Vector की दिशा क्या है? ये है। ओके, तो जब भी आप करेंगे तो ऐसे ना करके क्या करेंगे, अपॉन क्या करेंगे? √5। तो यहां पर भी क्या करेंगे? √5, तब जाके वो आंसर आपका सही आएगा। मेरी बात समझ रहे कि नहीं? तो इस टाइप के क्वेश्चन में ध्यान रखें कि आप सिंपली क्या करते हैं, मैग्नीट्यूड का Vector से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये Vector आपका डायरेक्शन Vector नहीं है, इसका डायरेक्शन Vector तभी आएगा जब इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करेंगे। क्या करेंगे? डिवाइड। इतनी बात ध्यान रखेंगे, बेसिक्स ये, ठीक। तो यहाँ पे एक question I plus j, A vector I plus j है, B vector I j plus k है और C vector k plus I है। Find a unit vector in the direction of this. तो यहाँ पे जो ये वर्ड है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, इस वर्ड को, a unit vector in the direction of this. तो पहले तो हम लोग simple I A plus B plus C निकाल लेंगे, यानी इनको जोड़ देना है, I plus j, j plus k और के प्लस आई। तो 2 times I plus j plus k, इतना आ गया कि नहीं आ गया? 2 times I plus j plus k आ गया, ठीक। अभी एक Vector है, ये क्या है? Vector. हम लोग यूनिट Vector निकाल लेते हैं, यूनिट Vector. तो यूनिट Vector का मतलब है जो भी दिया गया हो 2i plus j plus k, उसका उसके मॉडुलस से डिवाइड कर दें। तो मॉडुलस का मतलब है कि या तो आप जो कॉमन होके बाहर आ गया उसको बाहर रहने दीजिए, अंदर 1 स्क्वायर 1 स्क्वायर और 1, तो यहाँ पे आ जाएगा 2 से 2 कैंसिल, तो i plus j plus k upon root of 3। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर direction of A vector plus B vector plus C vector की देखी जाए इज क्या I plus j plus k upon root 3। ठीक है, इस Vector की डायरेक्शन यही तो आई, बोलिए। तो ये जो डायरेक्शन है वो unit vector in the direction of this, तो इस डायरेक्शन में ये यूनिट Vector आ गया। ठीक है, इसी का यूनिट Vector, इसी का ही यूनिट Vector, ठीक है, इसकी डायरेक्शन में सारे यूनिट Vector को रिप्रेजेंट करेगा, समझे कि नहीं मेरी बात समझ रहे हैं? क्योंकि Vector में दो ही बातें इंपॉर्टेंट होती हैं। Vector जब भी मिलता है तो क्या बातें इंपॉर्टेंट है, उसका मैग्नीट्यूड और उसकी क्या डायरेक्शन। तो यहां पे मैग्नीट्यूड तो 1 है, लेंथ कितनी है 1 है, क्योंकि यूनिट है, यूनिट Vector है ना, यूनिट Vector का मतलब है लेंथ 1 और डायरेक्शन। अब डायरेक्शन देखिए, जैसे ये Vector है, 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 सबके डायरेक्शन क्या है, समान है। ठीक है, ओके। जैसे तीन मार्कर हैं तो तीनों अगर ऐसे पॉइंट कर रहे हैं लाइक this, या दूर दूर भी हो ऐसे, इतनी दूर पे भी लगाया कर, मगर ये तीनों के डायरेक्शन क्या है, समान है, सब इधर इधर ही पॉइंट कर रहे हैं, तो दिशा चाहे इसकी पता चल जाए, चाहे इसकी, चाहे इसकी। ठीक है, डायरेक्शन किसी एक की पता चली, मैग्नीट्यूड सबका 1 है, तो इसकी डायरेक्शन का मैग्नीट्यूड 1 ले लें या इसकी या इसकी, तो एक ही रहेगा। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि इसका यूनिट Vector इस दिशा में जितने भी यूनिट Vector हैं वो सब क्या होंगे, समान। ठीक है, तो यहां पर भी वही उसी तरीके से क्वेश्चन है कि unit vector in the direction of A vector equals to 3i minus 2j plus 6k।
तो उसने सीधे नहीं पूछा कि इसका यूनिट Vector निकालिए, उसने बोला इस दिशा में, क्या पूछा गया कि Vector ए की दिशा में यूनिट Vector निकालिए। तो देखा जाए तो आपको ऐसा लगता है कि एक क्वेश्चन अगर ऐसे आ जाए कि find unit vector of A vector बराबर 3i minus 2j plus 6k, ठीक है, और एक आया ये और एक आया find vector of unit length, ठीक है, उसकी लेंथ क्या होगी 1, और डायरेक्शन, डायरेक्शन देखिए जैसे कि एक सिंपल सा एग्जांपल है कि अगर रोड पे बहुत सारे लोग जा रहे हैं, बहुत सारे लोग जा रहे हैं, ट्रक जा रहे हैं, कार, बाइक वाले, पैदल, तो सबकी दिशा अलग अलग होगी, समान होगी? अलग अलग होगी दिशा, अलग अलग दिशा होगी तो एक्सीडेंट हो जाएगा भाई, तभी तो ठोक देते हैं एक दूसरे को। अलग अलग होने चाहिए कि समान होने चाहिए? समान भाई, रोड को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, तो एक की दिशा बदल जाएगी तो सबकी बदल जाएगी, ठीक है। हाईवे पर रहते हैं तो सब एक तरफ दिखाई जाते हुए चलते हैं ना। रोड का मतलब है कि डायरेक्शन क्या है, समान दी जाए। रोड नहीं होने पर एक्सीडेंट ज़्यादा चांसेस है कि रोड होने पर? बोलो भाई। हाँ, तो जहाँ पर रोड टूट जाती है, ठीक है, कट पिट जाती है, वहाँ पर एक्सीडेंट होने चांसेस होते हैं क्योंकि सब अनडाइवर्ट हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, कोई किधर से भी चला जाता है। तो रोड का मतलब यही नहीं कि प्लेन, रोड का मतलब ये होती है सबको दिशा दी जा रही है। क्या दी जा रही है, ठीक है, ओके। तो इसीलिए हम लोग रूल को फॉलो कर पाते हैं और बहुत सारे लोग एक साथ चल पाते हैं रोड की वजह से। तो रोड क्या है, दिशा दे रही है, सबकी दिशा एक ही जैसी होती है, किसी एक की पता चलेगी सबकी पता चल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या है कि अगर इसकी दिशा पता चली तो इस दिशा में सारे वेक्टर्स की दिशा समान होगी। अब उसने बोला कि मैग्नीट्यूड कितना होना चाहिए, 1। तो सिंपल इसका यूनिट Vector निकाल लीजिए। क्या निकाल लीजिए, यूनिट Vector निकालिए। तो कैसे आएगा यूनिट Vector इसका, 3i minus 2j plus 6k upon इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, 7। तो ये जो आया है, अब ये यूनिट Vector इस दिशा में जितने भी यूनिट Vector होंगे सबको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये एक ही नहीं है, जितने भी होंगे, समझे कि नहीं, सबको रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक, ओके। तो बेसिक सा क्वेश्चन है, मैग्नीट्यूड और लेंथ, तीन क्वेश्चन यहाँ पे हैं, उनमें से किसी एक क्वेश्चन को हम कर देते हैं, जैसे कि आप उसके बाकी सारे क्वेश्चंस कर पाएँ। मैग्नीट्यूड निकालना है या लेंथ निकालनी है, तो हम यहाँ इस वाले क्वेश्चंस को लेते हैं कि इसकी लेंथ निकालनी है। तो लेंथ या मैग्नीट्यूड एक बात है, उसको उसके मॉडुलस से इवैल्यूएट करते हैं। किससे इवैल्यूएट करते हैं, मतलब रूट लगाएंगे आई के कंपोनेंट 1/√3 का स्क्वायर और जे का component minus this sign minus 1/√3 का स्क्वायर और के का कंपोनेंट 1/√3 का स्क्वायर, तीनों के कंपोनेंट के स्क्वायर का सम का रूट। तो ये तीनों क्या आ जाएंगे 1/3, 1/3 और 1/3। यहाँ पे आप जान रहे हैं कि 3 बाई तो कितना आ जाएगा 1 यूनिट। तो लास्ट वाले का मैग्नीट्यूड 1 था, लेंथ कितनी थी 1। इसी तरीके से इसी फार्मूले को लगा के आप ये और ये मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे। तो magnitude, length, modulus the same thing. इससे आप Vector की लेंथ निकाल सकते हैं। डायरेक्शन निकालना भी सिखाया था। डायरेक्शन अगर नहीं अगर आप आइए फिर से बता रहे हैं कि डायरेक्शन निकालना अगर है किसी Vector का, जैसे इस Vector का डायरेक्शन निकालना है तो सिंपल आप उस Vector को लिखिए और इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करिए, तो magnitude of this is what 1। तो अब ये Vector वही आ गया। तो इसका मतलब बेसिकली ये क्या है, यूनिट Vector है। क्या है Vector? अपनी डायरेक्शन के मैग्नीट्यूड के बराबर, उसका मैग्नीट्यूड एज अ 1 है। तो जितने भी Vector जिनका मैग्नीट्यूड 1 होता है वो डायरेक्शन Vector ही होते हैं। वो क्या करते हैं, डायरेक्शन Vector होते हैं। ठीक, I cap, j cap, k cap, a cap, b cap, c cap, I plus j upon √2, ये सब कैसे हैं, डायरेक्शन Vector हैं, डायरेक्शन को डिसाइड करते हैं। ठीक, ज्योमेट्रिकली वेक्टर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए ज्योमेट्रिकली देखेंगे जब भी वेक्टर्स को, तो पोजीशन वेक्टर्स का बहुत ही इंपॉर्टेंस है। प्लेन पर पॉइंट्स को रिप्रेजेंट करते हैं तो वहाँ पे ओरिजिन होता है, और स्पेस Vector हमेशा स्पेस में होते हैं, तो स्पेस में यहाँ पर खुद से हमें मानना पड़ता है। तो पोजीशन Vector, तो इसकी डेफिनेशन या इसके बारे में हमने यहाँ पे लिखा है कि एक ओ फिक्स्ड पॉइंट लेते हैं, एक ओ क्या लेते हैं, फिक्स्ड पॉइंट लेते हैं, और पी भी एनी पॉइंट, पी कोई भी आपने पॉइंट लिया, दो पॉइंट लिए, एक ओ और एक पी, बस दोनों में अंतर एक ये है कि ओ फिक्स है और पी कोई भी पॉइंट है। ठीक है, तो जैसे कि हम एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं आम भाषा में कि खूंटा और गाय, तो सिंपल सा एग्जांपल लिया है खूंटा और गाय, तो फिक्स क्या है, गाय या खूंटा? हाँ, तो खूंटा फिक्स है और गाय क्या है, कहीं पर भी हो सकती है। ठीक है, ओके, तो जो खूंटा है वो यहाँ पे क्या है, ओ है, और गाय क्या है, पी। अब पोजीशन में खूंटे की पता करनी कि गाय की, कि खूंटे की? गाय को खूंटे से इसलिए बांधते हैं कि खूंटा फिक्स रहे, कि गाय वहीं रहे। हाँ, तो पोजीशन हमें ओ की चाहिए, खूंटे की कि गाय की? बोलो भाई, इसमें भी डाउट है। वाह वाह, गाय की। तो पी की पोजीशन, किसकी पोजीशन? पोजीशन ऑफ पी, और किसके रिस्पेक्ट में? With respect to O, that is OP vector. तो इसको लिख सकते हैं हम लोग शॉर्ट फॉर्म में PB of P, PB of P। तो PB of A का मतलब क्या है? किसकी पोजीशन, किसकी पोजीशन है? ए की, किसके रिस्पेक्ट में? ओ के, तो ओ ए। ओ बी को क्या बोलेंगे? PB of B, ठीक है। ओ सी क्या है? पोजीशन Vector ऑफ किसका position? Vector of C with respect to O, okay. O और सी दोनों पॉइंट है। अब हमें ए बी Vector को लिखना है, ए बी Vector को। तो ए बी Vector को लिखने के लिए O B minus O A कैसे लिखेंगे? मतलब PB of B minus PB of A, that is A B vector, ठीक है। Final minus initial. CD vector लिखना हो तो क्या लिखेंगे? फाइनल क्या है, टर्मिनल पॉइंट कौन सा है, सी या डी? हाँ, टर्मिनल सी या डी? हाँ, एंड कहाँ पे हो रहा है, एंड कहाँ पे हो रहा है? हाँ, तो OD minus OC। PQ के लिए क्या लिखेंगे? OQ minus OP, ठीक है। तो पोजीशन वेक्टर्स के टर्म में हम लोग किसी Vector को एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक पोजीशन Vector पे आधारित एक क्वेश्चन लिया है। कहा गया कि position vector of the point A B C are respectively, यहाँ पे तीन पॉइंट लिए गए हैं, पॉइंट ए लिया गया, बी लिया गया और सी। पोजीशन Vector का मतलब है ओ ए Vector, ओ बी और ओ सी। ए का पोजीशन Vector ओ ए है, बी का ओ बी, सी का ओ सी। इन ये पॉइंट्स हैं ओ के रिस्पेक्ट में, ओ ए, ओ बी और ओ सी। तो उसने बोला ओ ए को किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं? Vector ए से।
OB को किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं? रिस्पेक्टिवली का मतलब है कि ABC जैसे रिस्पेक्टिवली दिया गया वैसे पोजीशन Vector भी दिए गए। OC का मतलब है A plus 2B minus C। OA OB OC दिया गया है, इंफॉर्मेशन दी गई थी, हमने यहाँ पर कलेक्ट कर ली। अब हमें AB vector निकालना है, तो हमने बताया था OB minus OA। तो OB हमारे पास क्या है? B minus 2A, और OA क्या है? माइनस A, तो आ जाएगा B minus 3A। अगर ऐसे ही CA निकालना होगा तो CA के लिए क्या करेंगे? OC नहीं, OA minus OC। OA हमारा A vector है और OC A plus 2B minus C है, तो यहाँ आ जाएगा C minus 2B। Change कर दिया, A से A cut गया। ऐसे आप BC को निकालना चाहेंगे तो निकाल लेंगे OC minus OB। तो पोजीशन वेक्टर्स दिए गए, उससे आप वेक्टर्स फाइंड कर लेंगे। फाइंड कर लेंगे नहीं? A B C के पोजीशन Vector दिए गए थे, आपने A B B C C A जो भी आपको निकालना तो निकाल पाएंगे कि नहीं निकाल पाएंगे। तो किसी Vector को in terms of position vector हम लोग एक्सप्रेस कर सकते हैं, मॉडुलस लेंथ निकाल सकते हैं, डायरेक्शन निकाल सकते हैं, दो वेक्टर्स इक्वल हैं निकाल सकते हैं कि नहीं। तो इस पर आधारित क्वेश्चंस आप कर लीजिए, बेसिक कॉन्सेप्ट है। उसके बाद हम लोग dot product, cross product, vector triple product, scalar triple product और उनके एप्लीकेशंस देखेंगे, ठीक है।